क्या एक साथ ट्वेल्थ एंड ग्रेजुएशन लेवल की तैयारी हो जाएगी? बिल्कुल हो जाएगी बच्चों। सीबीटी वन और सीबीटी टू दो एग्जाम होंगे, दोनों में सिलेबस मैथ रीजनिंग हो या जीएस हो, एकदम सेम टू सेम कॉपी आने वाला है। ठीक है, अब चूंकि पहली बार ऐसा होने जा रहा है कि इन दोनों का सीबीटी वन ये अलग अलग करा रहे हैं और सीबीटी टू कॉमन हो रहा है। ग्रेजुएशन का अलग अलग लेवल का अलग अलग सीबीटी टू होता था, ठीक है, और ट्वेल्थ वाले भी उसी सीबीटी टू उसके लेवल का अलग होता था, पांच पांच सीबीटी टू देने पड़ते थे एक बच्चे को। इस बार ऐसा नहीं है, ट्वेल्थ लेवल का सीबीटी भी वन वन अलग भी और सीबीटी टू भी अलग, पर देना एक एक ही है। ग्रेजुएशन लेवल वाली तीन पोस्ट है मान लो, तो तीन तरह की पोस्ट तीन लेवल की, तो तीन लेवलों पे पहले तीन सीबीटी टू देने पड़ते, अब एक ही सीबीटी टू होगा। ये क्लियर है सबको? तो भाई सीबीटी वन ट्वेल्थ वालों का अलग, ग्रेजुएशन वालों का अलग, सीबीटी टू ट्वेल्थ वालों का अलग, ग्रेजुएशन वालों का अलग, यानी हर बच्चे को दो दो पेपर देने होंगे। और अगर ट्वेल्थ और ग्रेजुएशन लेवल दोनों भरते हो तो, और किसी की मान लो ग्रेजुएट अंडर ग्रेजुएट है कोई बच्चा, तो वो केवल ट्वेल्थ ही भर पाएगा, ग्रेजुएशन फाइनल है तो वो ग्रेजुएट लेवल भर देगा। तो इसमें एक साथ तैयारी करने में कुछ नहीं है जब तीनों सिलेबस एक से हैं। अभी हालांकि ट्वेल्थ का क्योंकि पहली बार अलग होने जा रहा है तो हो सकता है सिलेबस में स्लाइट चेंज देखने को मिले, ये भी पॉसिबिलिटी है क्योंकि पहली बार अलग होगा, तो ये नोटिफिकेशन से बात क्लियर हो पाएगी। ठीक है, तो हो सकता है एडवांस मैथ्स ना आए, पर यह भी हो सकता है आए, क्योंकि ग्रुप डी में भी एडवांस मैथ्स है तो उसको स्किप नहीं करते कर रहे हो, पर हो सकता है थोड़ा सा चेंजेस देखने को मिले। ठीक है, तो भाई वो उसकी बात है। पर हम मान लीजिए आप मैथ्स पढ़ते हैं, आप रीजनिंग पढ़ते हैं, आप जीएस पढ़ते हैं, तो ये तीनों सब्जेक्ट तो आपको पढ़ने ही पड़ेंगे बिल्कुल। और तीनों सब्जेक्ट को ऐसा तो नहीं पढ़ते होंगे कि ये लेवल का क्वेश्चन है NTPC ट्वेल्थ लेवल और ये ग्रेजुएशन लेवल, तो इसको पढ़ूं इसको ना पढ़ूं, ना टीचर ऐसा सोच के पढ़ाएगा, वो तो पढ़ाएगा क्या पता है ग्रेजुएशन लेवल में आए, क्या पता है ट्वेल्थ लेवल में आए, तो कोई एक्सपेक्ट नहीं कर सकता कि ये क्वेश्चन कौन से लेवल में आएगा। तो इसलिए आपको जीरो टू हीरो लेवल तक चलना ही होगा, एक अच्छे लेवल तक की तैयारी करनी पड़ती है। और जब अच्छे लेवल की बात ही हो रही है तो फिर क्या ग्रेजुएशन लेवल और क्या ट्वेल्थ लेवल, सब कवर्ड हो ही जाएगा, है ना। और होना भी चाहिए। टीचर से ऐसे से पढ़ो जो आपको हर तरह के लेवल से मतलब आपके साक्षात दर्शन करा दे, तो वो अच्छा रहेगा आपके लिए, क्योंकि सीबीटी वन में जो पढ़ रहे हो वही सीबीटी टू में भी काम आना है। तो इसलिए हम लेवल से कंप्रोमाइज करके नहीं चलेंगे क्वेश्चंस में, ऐसा नहीं करके चल सकते भाई थोड़ा हल्का ही पढ़ लेते, नहीं, आपको सब्जेक्ट सीखना है।
फोकस जो होना चाहिए वो होना चाहिए मैथ्स सीखना है, फोकस जो होना चाहिए रीजनिंग सीखनी है, फोकस जीएस एक बार अच्छे से पढ़नी है, ठीक है। तो क्या ट्वेल्थ और ग्रेजुएशन लेवल के एग्जाम्स अलग-अलग होंगे? जी हाँ, बिल्कुल अलग-अलग होंगे, इसका जवाब दे चुका हूं। अब ग्रुप डी वाले बच्चे, जैसे ही ntpc वाले बच्चों की वीडियो बनी और हम लोग बैच लेकर के आए तो बहुत सारा बच्चा ये परेशान दिखा। ये इसलिए भी परेशान, देखिए एज ग्रुप भी मेरे ख्याल से जो 18 से 30 इनकी एज रहती है और 18 से 30 की जगह ये भी 33, 3 साल की तो छूट इसमें आएगी ही आएगी। ट्वेल्थ वाले में भी जो एज रहती है ना 18 से 30 थी पिछली बार, और इस बार इसमें भी 3 की छूट मिलेगी। तो इसमें ग्रेजुएशन वाले को 36 साल तक का इस बार भर सकता है और 33 साल का ट्वेल्थ लेवल को भर पाएगा, और ग्रुप डी लेवल को भी कब तक भर पाएगा, 33 साल तक भर पाएगा, ठीक है। पहले जो ट्वेल्थ लेवल वाली जॉब थी उनके लिए वही लोग एलिजिबल थे जो 18 से 30 वाली एज में आते थे, इस बार 33 साल तक के बच्चे एलिजिबल होंगे, ठीक है। फ़िलहाल अब मैं उनकी बात कर रहा हूं क्योंकि जो ट्वेल्थ को देंगे ऑलमोस्ट वो ग्रुप डी में भी बैठेंगे सभी बच्चे, क्योंकि जो टेंथ करता है वो ऑलमोस्ट ट्वेल्थ भी कर ही लेता है एटीन ईयर्स तक। तो ग्रुप डी वाले बच्चे फिलहाल क्या करें, तो हम लोग, मैं अभी एक इसके लिए वीडियो लेकर के आ रहा हूं, तो बहुत सारे बच्चों की क्वेरीज थी क्या ग्रुप डी के लिए हमें अलग से कोर्स लेना होगा या हमारा सेम आ जाएगा, ntpc के लिए अलग कोर्स लें, ग्रुप डी के लिए अलग, सिलेबस जबकि सेम है बस साइंस एक्स्ट्रा है। तो मुझे भी बात बिल्कुल जायज लगी, चीजें वही पढ़ानी है हम लोगों को भी। तो मैंने अभी कॉम्बो बनाया है ग्रुप डी और ntpc को लेकर के, तो आपको वो थोड़ा सा बस डिफरेंस होगा उसमें, तो फिर आप वो भी ले सकते हैं जिसको दोनों की तैयारी, उसमें साइंस और मिल जाएगी बस आपको, मैथ रीजनिंग जीएस वही मिलेंगे, बस साइंस एक्स्ट्रा डल के मिल जाएगी ग्रुप डी में, ठीक है। तो इसके लिए मैं एक वीडियो कर रहा हूं अलग से, आ, वो 5 बजे के आसपास वीडियो होगी, तो उसमें आपको पूरी जानकारी दे दूंगा। ntpc के एग्जाम के लिए कितना समय मिलेगा, ntpc ये बहुत बड़ा सवाल है बच्चों को। देखिए बच्चों में ना आजकल, देखिए वीडियो से शॉर्ट्स क्यों चल रहे हैं यूट्यूब में, आप बहुत शॉर्ट्स देखते होंगे, पहले वीडियो चलती थी लंबी लंबी, खूब तसल्ली से देखते थे, तो पेशेंस की कमी होती जा रही है हम लोगों में। तो यहाँ भी ना पहले फॉर्म कब आएंगे, पहले इस बात की चिंता होती है। जैसे अभी फॉर्म, अ, इसके सितंबर में आए और उम्मीद थी जुलाई से सितंबर के बीच, तो बच्चों ने जुलाई और अगस्त में बहुत मैसेज किए कि सर कब आएंगे फॉर्म, कब आएंगे। मन की भाई जुलाई तो सितंबर दिया, सितंबर तक वेट तो कर लो, अक्टूबर आ जाएगा, तब आपको चिंता होनी चाहिए। तो भाई ntpc के फॉर्म आ गए सितंबर में, इसमें कोई शक नहीं है। पर अब बच्चों को दूसरा क्वेश्चन, एग्जाम कब होगा, और एग्जाम इसलिए।